आज हम आपके साथ सेर करेंगे चनी के कोपते अगर आप चनी के सुपचया खाका के उग गया है तो आप चनी के कोपते ट्राइ कर सकते हैं या आपके घर में हरी सुपचया नहीं है तो आप इसके जगर पे कोपते बना सकते हैं तो इसके लिए हमने चनी लिये हैं और चनी को और अब क्या करना हमें इसका एक पेस्ट रेडी करना है तो हम इसे मिक्सिजार में डालेंगे और बिना पानी के इसे हम पीश लेंगे ये बिना पानी का भी बहुत अच्छा से पीश सकता है लेकिन अगर ये नहीं पीश पाया तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं प्रम में चुने को पीश लिया है अब क्या करेंगे इसमें प्zep referendum डालेंगे तो बिल्स में और च्राइब कर लिया है और और श्णोटी चम्मज हल्दी जब ठोडर डालेंगे और आदडी चुटी जब那 सद should I तो इस तरह से करने हैं अब हम अच्छा मिकस कर लेंगे लिए अब तो इसके लिए हमें पोड़ी के लिए बनाते हैं आप अब इसे वैसे ही बना लेंगे तो इस तरह से हमें सारी के सारे लुयों को बना करके रेडी कर लेना है तो इस तरह से हमने लुया बना करके रेडी कर लिया है और अब हम इन्हें प्राइ करेंगे तो इसके लिए हमने कड़ाई में टेल डाल दिया है और इसे बनाने के लिए सासो तेल कहीं में सामय कंपिया है ते ल बहुत अच्छे से गरम हो गईिए और उसमें हम चैनी बो浯 को डाल देगे हैं तो इसे गुल्डें होने तक हमें फ्राइ करना है और अब आप लेक्से की बहुत अच्राइब लिए त्यारी को ग्रेवी करेंगे तो सेम कड़ाई में बचे हुए तिल में हम ग्रेवी त्यारी करेंगे और अब हम इसमें कुछ खडे मसाले डालने है तो मैंने बहुत जादा मसाले महीं लिये हैं बस लाल में छ लिया है तुछ पत लिया है और एक चोटा चमन चीरा लिया है और अब इसी कुछ सेकेंड तक तो दो बड़ी साइज का दू प्याज निया हमने और इसे बहुत बारिक्स कट कर लिया है आप चाहें तो इसके जगह फे प्याज के पिउरी ले सकते हैं और अब देख सकते हैं कि प्याज बहुत अच्छे स्पी vrij यौन गया है तो हम इसमें टमाटर डालेंगे तो तक बनख लिया है नहीं हमने और अब हम ब्याज और टमाटर पॉडर डालेंगे आदी छोटी चमच काली मिर्च का पॉडर डालेंगे एक चमच जीरा पॉडर डालेंगे और एक चमच मैंने चिकन मसाला डाला है आप किसी भी ब्रांड का चिकन मसाला डाल सकते हैं और अब हमें इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है और तीन से चार उसे सबसे आप पानी डाला इसके साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे स्वादर निसार अब हमें इन्हें पकाना है तो पांस एची उगालाने तक हम इन्हें पकाएंगे तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ग्रेकर बिल्कुल रेडी हो गई है और अब हमें इसमें चैन के बॉल को डाल देना है और अब हमें इसे दो से तीन मियर तक और पकाना है ताकि कोप्ती सौफ्ट हो जाए अंदर से इस तरह से अब आप देख सकते हैं कि कुपती बनकर की रेडी हो गया है तो अब हमें इसमें उपर से गरा मसाला डाला है तो हम इसमें लाश्ट में गरा मसाला डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्रेम को आफ कर देना है तरह से गैस के फ्रेम को आप कर दिया हमने और अब हम इने ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तो चलिए अब चिक करते हैं कि यह कैसा बन करके रेडी हुआ है तो आप देख सकते की बहुत टेस्टी बनता है चलने के कुपते आप एक बार घर पे जरूर ट्राइ करिएगा आपको बहुत पसंद आ थाइगा तेंक यू